अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel tasty food by Areeb. तो आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगा यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से यहाँ पर टेस्टी से हम बनाएंगे chicken sliders, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो आज हम यहाँ पर है ना इसकी ब्रेड भी घर पे ही बनाएंगे chicken sliders की, और अंदर इसकी मज़ेदार सी चीज़ी सी फिलिंग जाएगी वो भी हम घर पे ही बनाएंगे, बिल्कुल स्क्रैच से बनाएंगे। सब कुछ डिटेल में मैं आप लोगों को समझाऊँगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अपने मज़ेदार से chicken sliders. सबसे पहले मैं यहाँ पर है ना इसकी डो रेडी कर लूँगा, जिसके लिए मुझे यहाँ पर ले लिया है एक बोल। उसके अंदर मैं डाल दूँगा आधा कप नीम गर्म पानी। पानी इतना गर्म होना चाहिए कि आप अपनी उंगली उसके अंदर डाल सकें, इतना गर्म हो, उससे ज़्यादा गर्म ना हो। एक टेबल स्पून यहाँ मैं इसके अंदर डाल दूँगा चीनी। साथ ही इसके अंदर जाएगा यहाँ पर देखें ये वाला मैंने रोज़मर का ईस्ट यूज़ किया है, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा आप ये इस्तेमाल करें। एक टीस्पून इसके अंदर ईस्ट चला जाएगा, ड्राई ईस्ट होता है ये। इसके अंदर मैं मिक्स कर लूँगा, इसको मिक्स कर लूँगा पानी के अंदर और चीनी को भी डिज़ोल्व कर लूँगा। ईस्ट को हम उर्दू में ख़मीर भी कहते हैं, अगर आपको नहीं पता हो तो। दो कप मैं यहाँ पर मैदा ले लूँगा। मैदा भले आप छान के लें या ऐसे ही लें, वो कोई मसला नहीं है, आप ऐड कर दें दो कप। और साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगा एक टीस्पून यहाँ पर नमक। अब साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगा यहाँ पर दो टेबल स्पून भर के तेल। आप बटर भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल हो। अब यहाँ पर मैंने ना मशीन का इस्तेमाल किया था डो गूंदने के लिए, क्योंकि मैं थोड़ा सा है ना डो गूंदने में मुझे मुश्किल होती है, मैं इतना ज़्यादा प्रो नहीं हूँ। फिर भी मैंने यहाँ पर एंड में थोड़ी कोशिश की थी। इस तरीके से मैंने बीटर चला लिया था पहले थोड़ी देर के लिए, स्पैचुला की मदद से मैंने आपस में मिक्स कर लिया था ताकि जो गीला हो गया था बैटर वो सारा चिपक जाए आटे के उस पर। साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नीम गर्म पानी और ऐड कर दिया था, ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, थोड़ा आधे कप लिया था मैंने यहाँ पर बाद में, और तो वो कम इस्तेमाल होगा। अब यहाँ पर मैं मशीन चला रहा था तो ये बहुत ज़्यादा उड़ रहा था मिक्सचर, तो अब यहाँ पर मैंने हाथों का इस्तेमाल किया था। मैं डो इतनी ज़्यादा नीट करता नहीं हूँ, इसलिए मुझे डो नीट करनी आती भी नहीं है, फिर भी मैंने कोशिश की थी तो हो गई थी मुझसे। यहाँ पर मैं नीट करूँगा अच्छे से पाँच मिनट के लिए, जब तक सारा आटा अच्छे से मिक्स ना हो जाए आपस में। देखें इतना ज़्यादा सॉफ्ट सा हमें आटा यहाँ पर गूंदना है। अब इस तरीके से हम यहाँ पर अपने इसको फ्लोर पर रख लेंगे। यहाँ पर इसको अपने जो काउंटर होता है हमारा किचन का उसमें रखकर पाँच मिनट तक इस तरीके से नीट करेंगे हम इसको खींच खींच कर पाँच से दस मिनट के लिए। इससे ना ही काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेची हो जाएगी डो और इसका ना राइज होने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। इस तरीके से मैं नीट करूँगा दस मिनट के लिए। यहाँ पर यह नीट हो गई थी, तो अब मैं इसको बॉल बनाकर यहाँ पर अपने जो पैन लिया था मैंने उसके अंदर मैं अब अच्छे से तेल स्प्रेड कर लूँगा ताकि डो राइज होने के बाद चिपके ना। अच्छे से मैं हाथों की मदद से ही स्प्रेड कर लूँगा तेल इसके अंदर, और फिर मैं ऊपर से अपनी रख दूँगा यहाँ पर डो। डो को भी मैं थोड़ा सा अच्छे से ऊपर से तेल से ग्रीस कर लूँगा, हाथों पर जो तेल था उसी से ही। और यहाँ पर अब मैं इसको कवर करके रख दूंगा प्रूफ होने के लिए। आपके रूम टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, अगर सर्दियों में आप बना रहे हैं तो एक से डेढ़ घंटे में या दो या ढाई घंटे लगेंगे। गर्मियों में बना रहे हैं तो कम टाइम लगेगा, सर्दियों में बना रहे हैं तो ज़्यादा टाइम लगेगा। अब यहाँ पर मैं ना जब तक चिकन मैरिनेट कर रहा हूँ अपनी, यहाँ पर मैंने चार सौ ग्राम बोनलेस चिकन ले ली थी। उसके अंदर मैं यहाँ पर डाल दूँगा बोनलेस पीसेस काट लिए थे मैंने छोटे छोटे, वो ऐड कर दिया था। एक टेबल स्पून यहाँ पर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, पाँच टेबल स्पून भर के मैंने दही डाल दिया था, और यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून विनेगर डाल दिया था। मसाले डाल दिए इसके मैंने यहाँ पर कुछ नमक टेस्ट के मुताबिक ले लिया। एक टीस्पून यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ले ली, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्चें, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर। ये मसाला बिल्कुल अच्छे से आपस में सारी चीज़ें मिक्स कर लूँगा। तिक्का मसाला बनाया था मैंने घर पे, तिक्के मसाले जैसा टेस्ट आएगा आपकी चिकन में। अब इसको मैं मैरिनेट करके छोड़ दूँगा जब तक हमारा बाकी का काम ना हो जाए। इसको छोड़ दें साइड में। डो यहाँ पर देखें कितनी अच्छी हमारी राइज हो चुकी है। मैंने इसको दो घंटे रखा था यहाँ पर। इस तरीके से पंच कर लूँगा मैं, कितना ज़्यादा सेटिस्फाइंग पार्ट है ये। इसके बाद मैं यहाँ पर इसको नीट करूँगा दोबारा से पाँच मिनट के लिए। Then इसके बाद मैं यहाँ पर इसकी बॉल बना लूँगा और स्क्रेपर की मदद से मैं इसको शेप दूंगा। इस तरीके से चार पोर्शन में कट करूँगा पहले मैं इसको। इनकेस अगर आपके पास स्क्रेपर नहीं है तो आप, अगर आपके पास वेट स्केल है तो आप उससे भी कर सकते हैं। मेरे पास वेट स्केल नहीं था तो मैंने इस तरीके से किया। पहले मैंने चार पार्ट्स में कट कर लिया था इसको, फिर मैंने एक पार्ट को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था। टोटल मैंने बारह पीसेस किए थे पूरे सर्कल के। अगर आप चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आगे और भी ज़्यादा मज़ेदार सी रेसिपीज़ आने वाली हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने बारह हिस्सों में कट कर लिया था अपने सारे यहाँ पर डो को। अब मैं यहाँ पर एक एक पीस लेता जाऊँगा और इसकी बॉल बनाता जाऊँगा। बिल्कुल हमें सही सी बॉल बनानी है, ऊपर नीचे से कहीं से बिल्कुल भी खुली नहीं होनी चाहिए, क्रैक नहीं होना चाहिए बॉल में, बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए, तभी हमारे आसानी से सही से बेक होंगे ये बॉल्स। तो यहाँ पर अब हमें ना एक पायरेक्स की डिश ले ली थी मैंने, जिसके अंदर मैंने पहले ऑयल स्प्रेड किया था। ऑयल स्प्रेड करना लाजमी है, वरना है ना आपकी है ना ये बंस चिपक जाएंगे, निकलेंगे नहीं, मुश्किल होगी निकालने में। और आपने अवन सेफ डिश लेनी है अगर आप अवन में बना रहे हैं तो। मैं आपको पतीली की भी टाइमिंग बता दूंगा। इसके अंदर मेरी नौ बॉल्स आई थी, मेरा पॉट थोड़ा छोटा था इस वजह से। अब मैं यहाँ पर इसको कवर कर दूंगा नौ बॉल्स को रख कर। यहाँ पर मैं आधे घंटे के लिए कवर कर दूंगा, राइज हो जाए बॉल्स थोड़ी, तभी ये फ्लफ़ी से बनेंगे। यहाँ पर अब मैं चिकन पका लूँगा। पैन के अंदर मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून तेल डाल दिया था। अब मैं इसके अंदर अपनी चिकन शामिल कर दूँगा। चिकन को पहले मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगा। इसके अंदर मैं पानी ऐड नहीं करना है, चिकन अपना पानी छोड़ेगी, उसी के अंदर चिकन पकेगी। ये देखें चिकन ने अपना पानी छोड़ा है, दही ने छोड़ा है, इसी के अंदर हम चिकन को पकाएंगे। चिकन जब अपना बिल्कुल पानी ड्राई आउट कर लेगी, अच्छे से गल जाएगी, तो मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगा पाँच टेबल स्पून स्वीट कॉर्न्स। यहाँ पर मैं डाल दूँगा आधा कप बिल्कुल बारीक चॉप्ड हुई हुई कैप्सिकम, डाइस चॉप कर ली थी मैंने। आधा कप मैं यहाँ पर इसके ऐड कर दूंगा यहाँ पर चॉप्ड हुई हुई प्याज। इसके साथ ही मैं ऐड कर दूंगा आधा कप यहाँ पर भर के मेयोनीज़। ये एक बाइंडिंग एजेंट है, बाइंड करेगा हमारी सारी चीज़ों का आपस में। साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगा one third cup tomato ketchup. और इसके बाद मैं बिल्कुल यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगा, आपस में सारी चीज़ों को मिला लूँगा। अच्छे से मिलाने के बाद अब मैं यहाँ पर इसके अंदर ना चीज़ ऐड करूँगा। बहुत सारी चीज़ ऐड करेंगे इसके अंदर ताकि ये मज़ेदार से बने, अच्छे से बने। अगर आपको चीज़ नहीं पसंद है तो आप ये आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसको आसानी से स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। मैं इसको कवर कर दूँगा यहाँ पर जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। यहाँ पर फिलिंग को हम साइड में कर देंगे, रेडी हो गई है। अब मैं यहाँ पर अपने बंस ले लूँगा, तीस मिनट के लिए हो गए थे इसको रखे रखे। अब मैं यहाँ पर एक अंडा ले लूँगा, उसको अच्छे से फेंटने के बाद मैं यहाँ पर इसको ब्रश की मदद से अप्लाई कर दूँगा सारे अच्छे से बंस पर। फिर मैं उसके ऊपर से ना सफ़ेद तिल छिड़क दूंगा। अब इसको हम अवन में बेक करेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए एक सौ अस्सी डिग्री पर प्री हीटेड अवन में। अगर आप पतीली में बेक करना चाहते हैं तो आप पतीली में भी बेक कर सकते हैं। बीस से पच्चीस मिनट में मीडियम फ्लेम पे बेक कर लीजिएगा, कोई पतीली सेफ की डिश में। अब यहाँ पर बहुत सारा हमें मक्खन फ़ौरन ही हम जैसे ही अवन में से इसको निकालेंगे ना, हमें अप्लाई करके इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए कवर करके रख देना है, क्योंकि अगर आपने फ़ौरन फ़ौरन ये काम नहीं किया ना तो आपके बन सख्त हो जाएंगे, नरम नहीं होंगे। बाद में आपने अवन से निकालते ही ऊपर बहुत सारा है ना बटर ऊपर से आपने है ना स्प्रेड कर देना है ताकि वो आसानी से बिल्कुल नरम हो जाए, और पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देना है जब तक आपकी डिश अच्छे से ठंडी ना हो जाए। डिश ठंडी हो जाएगी तो देखें मैंने इस तरीके से बाहर निकाल लिया है अपने बंस को। अब यहाँ पर मैं इनको हाफ में कट कर लूँगा बीच में से। तो यहाँ पर देखें मैंने इनको हाफ में कट कर लिया। स्क्रेपर की मदद से मैं इसको उठा रहा था लेकिन उसके बावजूद ये मुझसे टूट गए, जो कि मुझे बहुत दुख हुआ इस चीज़ का। ये बहुत आपने ध्यान से करना होता है काम। चलें कोई नहीं, अगर टूट भी गए हैं तो खैर लगेगा तो ऊपर ही। अब मैं वहाँ पर है ना वापसी डिश में डाल दूँगा अपने नीचे वाला जो एरिया था ना हमारा बन का, वो मैं वापसी नीचे उसमें डाल दूँगा पायरेक्स की डिश में अपनी, और इसके ऊपर मायोनीज़ अच्छे से अप्लाई कर दूंगा। अब यहाँ पर आप कुछ भी टॉपिंग कर सकते हैं जो आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पर अपनी फिलिंग डाल दी थी क्योंकि मैंने इसके अंदर अपनी सारी चिकन वगैरह ऐड की हुई है, तो मैं फिलिंग वो बिल्कुल अच्छे से भर दूँगा अपनी। फिलिंग अच्छे से भरने के बाद अब मैं यहाँ पर अपने टॉप के जो बंस थे वो मैं ले लूँगा और इसको भी ऊपर प्लेस कर दूँगा। मैंने यहाँ पे दो रख दिए थे और मेरा जो एक टूट गया था वो भी मैंने रख दिया। आप ध्यान रखिएगा आपके बंस ना टूटें, क्योंकि जो ओरिजिनल ऐसे स्लाइडर्स होते हैं उनको काट के ऐसे सर्व किया जाता है। मेरे ये टूट गई थी एक स्टिक, तो यहाँ पर अब मैं इनको कट कर लूँगा। यहाँ पर हमारे मज़ेदार से चीज़ी से सॉफ्ट से बंस के साथ chicken sliders रेडी हैं। इंतहाई मज़ेदार, इंतहाई टेस्टी से बनते हैं। आप हाई टी में बनाकर सर्व करें। नॉर्मल आप इसको डिनर में भी एज अ स्नैक्स रख सकते हैं, किसी भी दावत में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से बनते हैं, इतने ज़्यादा डिलीशियस, क्रीमी और चीज़ी से बनते हैं। आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा आप लोगों के कैसे बने मज़ेदार से chicken sliders. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।